खबरों से दूर एश्वरा राय बच्चन और सोनम कपूर कान फुन फेस्टिवल में अपने ब्रैंड को प्रमोट काने के लिए पहुँची जहाँ पहले दिन एश्वरिया ने गोल्डन अफ्तार से कहर बर पाया था तो कान में दूसरे दिन भी एश्वरिया ने अपने वाइट फैरी टेल अंदास से हर किसी का दिल जीत लिया साथ ही सोनम कपूर ने कौन से लुक से सबको इंप्रेस किया और कौन से लुक की हो रहे है चर्चा आईदे की स्पेशल रुपार्ट में पहले दिन एश्वरिया ने गोल्डन अप्तार में कान के रिट कापिट पर अपने हुस्न का पर्चम लह रहाया तो दूसरे दिन एश्वरिया ने वाइट फैदर गाउन में अपने स्टाइल और फैशन से दिल जीता जरा देखिए वाइट गाउन एश्वरिया पर बेहत दिलकश नजर आ रही है उस पर उनकी मकमली स्माइल हर किसी को दिवाना बनाने के लिए काफी है एश किसी एंजल से कम नहीं लग रही है उनकी चोहरी की चमक और सिंपल मेकप उन्हें और भी ग्लामरस बना रहा है रेड कापिट पर हमेशा की तरह एश्वरिय राइबच चन बेहत कॉन्फिदेंस से भरपूर लगी उनका स्टाइल भी वहाँ पर मौजूद लोगों को इंप्रेस कर रहा था एश्वरिय ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर फोटो शेयर की हैं जुसमें आश डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में नजर आ रही है रेड कापिट पर एश ने बाइट गाउन पहना जो एश्वरिय के एश्वरिय को और भी बढ़ा रहा है विशे एश के इलावा सोनम कपूर भी कान पहुची और पहले दिन सोनम ने गोल्डन स्टाइलिश और क्लासी साड़ी पहनी हुई थी जो उन पर काफी खुबसूरत लग रही थी आपको जानकर हैरानी होगी कि कान में सोनम का ये दसवा साल है जी हाँ, सोनम इस साल को यादगार बनाने के लिए कमर कस चुकी है फ्रेंच रिवेरिया से सोनम की लेटिस तस्वीरे सामने आ चुकी है नज़र डालिए सोनम की इन पोटोस पर वही दूसरे लुक में सोनम कापूर एली साब के ब्लू गाउन में नज़र आई उनके इस लुक को इसमें लगा बो और भी ट्रेंडी टच दे रहा था परफॉर्मंस देने से पहले पोस्ट देती हुए कई फोटो शेर की थी सोनम कापूर ने इस कान में रेट वेलेंटीन ड्रेस पहना हुआ है तो सोनम कापूर ने भी अपने डिफरेंट लुक से कान में अपने फैशन और स्टाइल से लोगों का दिल जीता विसी से पहले दीपिका, प्रियांका, डाइना, हुमा और हिना खान ने भी कान में अपने स्टाइल और पैशन का जादू चलाया लेकिन कहला गलत नहीं होगा, कि कान की रेट कापिट पर, बॉलिगूर हसीनाओ पर एश्वरे राय बच्चुर इस बार भी कहीं से भी पीछे नहीं रही, उन्होंने अब तक कि अपने सभी लोग से पांस का दिल जीता है Bureau Report, IBC 24